गुम्रहासा करने की कुशिश कर रही है कि विपक्ष जो है तेईस दिन से सदन नहीं चलने दे रहा है और गिमिक पर गिमिक किये जा रहे हैं कभी तेईस दिन का बीजे पी और एंडिये के सांथ सद्ये कहते हैं कि हम परडे का जो हमारा वेतन है वो हम नहीं लेंगे इस सवाल साफ तोर से सामने जरूर आने चाहिए और आप लोगों को लग भी रहा है कि विपक्ष क्यों ही गठा हुआ है लेकिन फिर भी जब उनकी जो बहुत गिमिक वाले जब चीज़ें आती हैं सामने तो उससे कही न कहीं फिर से बहख जाते हैं इमिक वाले जो सवाले उन पर फिर से चर्चा पर चर्चा शुरू हो जाती है पहला सवाल तो मैं यह करूँगा पहला इस जवाब तो मैं यह दूँगा और चाहूँगा कि सरकार इस बात का जवाब दे क्या दो हजार रुपे ना लेने से क्या इस देश को जो ढ़ाई लाक करोड रुपे का जो घुटाला हुआ है प्रधान मंत्री जी की नाक के नीचे उस से उसको ध्यान भटकाने के लिए किया जा रहा हुआ लगातार जिस भरष्टाचार की ये बात कर रहे हैं और जिस भरष्टाचार के आज कानून को लाने का ये श्श्रे ले रहे हैं और ये कह रहे हैं के सदन भ्रष्टाचार विपक्ष जो है विपक्ष्टाचार दूर करने के लिए जो कानून लाया जा रहा है उसमें मदद नहीं कर रहा और सदन नहीं चलने दे रहा उस पर बहस नहीं कर रहा क्या विपक्ष का काम है कि सरकार के द्वारा लाए गए वो तमाम सरकारी बिल वो तमाम सरकारी यो जनाओं कि हां में हां मिलाते जाना और सदन को चलाते जाना या विपक्ष का काम है कि जनहित की देश की समस्याओं को सदन के जरीए देश के सामने रखना जो देश की जन्मानस का जो सबसे बड़ी जो आज व्यथा है उस व्यथा के उपर कोई ध्यान ना आए और सरकारी गिमिक के सहरे सारा सदन सारा मीडिया उन सवालों पर अपने आप को और सारा देश उन सवालों के पीछे लग जाए जो सरकारी सवाल है और सरकार उनको टै करती है विबक्ष ने बहुत साफ पहले दिन से इस बात को इस पश्ट किया है किस देश के अंदर जुलंत मुद्दे है और उन मुद्दों के बार बार जो है नूटिस दिया गया है ये नहीं है कि आखरी वक्त पर नूटिस दिया जा रहा है लगातार तेश दिन अगर सदन नहीं चलाए तो तेश दिन से लगातार पहले दिन से वो मुद्दे सामने है और उन मुद्दों के लिए नूटिस दिया गया है अलग-अलग पार्टियों की तरफ से भी दिया गया है वे पक्षकी पहला मुद्दा बैंक घुटा लेका प्रधान मंत्री ने ये वचन दिया था कि काले धन को हम लेकर आएंगे काला धन कहां आया ये तो मालूम नहीं लेकिन एक मुद्दी लरित मुद्दी से लेके मालिया से लेके नीरव मुद्दी और उनके भाई वो कौन से थे जिनको उनके कौन से चौक सी मामा किसके मामा ये तो नहीं मालूम लेकिन मामा थे इस तमाम मामा इस देश का पैसा बाहर ले जा रहे हैं इन मामाओं को रोकने का काम नहीं इन मामाओं को किस तरह से जो मामा पैसा ले जा रहे हैं उनको किस तरह इस देश में वापस लाया जाए उस पर कोई कानून नहीं बन रहा प्रधान मंत्री ने कहा था कि काला धन वापिस आएगा और कहा था कि अब कानूनों की गिरिफ्ट में देश नहीं रहेगा इंस्पेक्टर राज नहीं रहेगा कानून थोड़े बनेंगे और काम ज्यादा होगा लेकिन जिस दिन से आएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए विपक्ष चाहता है कि ये मुद्दा एहम है देश की जनता की गाड़ी कमाई जो बैंकों में रखी हुई है जो रिटाइड जो व्रद्ध जनों की जो परिवार जनों की जो कमाई है जो आने वाले कल के अपने उस भविश्व को सुरक्षित करने के लिए रखी गई है वो कमाई लोग लेकर बहार जा रहे हैं उस पर चर्चा होनी चाहिए दूसरा मुद्धा कई साथियों ने इस बात को कहा यूपिय सरकार ने पिछली बार एक वादा किया था जब देश के अंदर आंधरा के दो प्रदेश बने तलंगाना और आंधरा आंधरा प्रदेश को उसको एक स्पेशल पैकेज देने का वचन बद्ध था थी और ये बात आज के मौजूदा प्रदेश की सरकार है उसके मुख्या को वादा किया था जो पिछले तीन दिन से यहां पर वादों की फैरिस्ट गिना रहे हैं आंधरा के मुख्य मंत्री कि प्रदेश की वादे किये थी जो उनके साथ में बीजेपी ने जो एक राजनेतिक धोखा किया है उस राजनेतिक धोखे को लेकर पूरा विभक्ष शुब्द है क्योंकि यूपिय ने ये वादा आंधरा की जनता से किया था आंधरा प्रदेश की जनता आज जवाब मांगती है कि उनके साथ में जो धोखा हुआ है क्या ये मुद्दा एहम नहीं है क्या मुद्दा ये एहम नहीं है कि देश के अंदर देश का प्रदान मंतरी जो फीते काटने में उद्घाटन करने में माहिर है और आज भी यही कहेंगे कि बाबा साथ के इसमारकों का वो उद्घाटन करने के लिए जा रहे है क्या वो गाडन करने से पहले क्या ये नहीं समझ सकते क्या उनकी निगाओं के सामने नहीं है क्या उनको इस बात का कहीं भी कोई विचार नहीं आया कि जहां जहां बीजेपी की सरकारे है वहां बाबा साहब की मूर्थियों को खंडित किया जा रहा है क्या वो समझते हैं कि बाबा साब के नाम के बीच में राम का नाम लगा देने से उनका कर्तब पूरा हो जाता है क्या उनको इस बात के लिए समझ में नहीं आता कि स्टी एक्ट को जिस तरह से कमजूर किया गया है और जिसमें सरकार की जिस तरह से खुले रूप में जिस तरह से सरकार का जो मुँ आइने में दिखाया गया है किसी और के द्वारा नहीं जैसिस गोईल के द्वारा क्या सरकार को समझ में नहीं आ रहा कि आज देश के अंदर पूरे देश के अंदर दंगो जैसे हालात हो गए है हर प्रदेश के अंदर ऐसे हमाहौल है और आज तो एक वीडियो आया है जिसके अंदर बाकाइदा परशासनिक लोग जो है पुलिस वाले जो है गारियों को तोड़ रहे हैं खड़ी हुई गारियों को इसके माने बहुत साफ है कि वो आंदूलन को बदनाम करने के लिए बलिस समाज के लोगों को बदनाम करने के लिए किस तरह से इन्हों ने ये प्रपंच रचा और बहुत आप ज़्यादा हमसे समझते हैं कि किसी भी कानून को कमजूर करने के लिए उसके दाथ तोड़ दियो जाएं तो कानून मजबूत नहीं रह सकता आप दलित की सुरक्षा के लिए जो कानून है उसको आप कमजूर करना चाहते हैं आपने स्वेम जोए अदालत के अंदर सरकार ने ये बयान दिया है मैं उस बयान को पढ़के मैं आपके समक्ष नहीं रखना चाहता क्योंकि आपको मालूम है कि क्या बयान दिया उसकी कौपियां भी आपके सामने है और मुझे मेरे ख्याल से वो कौपियां आपके आ भी चुकी है मैं आपको दिखा कि अगर कहूं उसका को कि माइनी नहीं कि क्या बियान दिया है सरकार में इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए क्या विपक्ष का ये जम्मेदारी नहीं है विपक्ष की जम्मेदारी है कि सरकार के दौरा लाया गया कानून और वो कानून जो सिर्फ एक गिमिक है एक दिखावा है जो कर्रप्शन प्रिविंशन एक्ट है उसके अंदर पहले से ही जो पुराना हमारा एक्ट है उसके अंदर पहले से ही कर्रप्शन को रोकने के तमाम प्रावधान है लेकिन रोकने के लिए जो मशीनरी है उस तमाम मशीनले को अपने मफाद के लिए अपने फाइदों के लिए अपने चुनावी लाब के लिए उन्होंने उसका इस्तेमाल कर रहे है ना कि इस देश का पैसा वापिस आए ना कि इस गरीब जनता का हमारे बुजर्गों का हमारे रिटाइड लोगों का हमारे रिटाइड फौजियों का हमारे रिटाइड करमचारियों का उनका पैसा जो बैंकों में रखा है वो सुरक्षित रहे